हेई गाईज, ओकम बैक टो अनादर वीडियो, तो गाईज, I hope आप सब लोग आर्ट कॉम्पेटिशन के बाड़े में जानते हो, जो मैं और्गनाईज किया था, तो आप लोगो को सुसान सिंग राजपूर सार का ड्रोइंग करना है, और ड्रोइंग करने के बाद आप लोग आपना सिंगनेचर कर देना, और आप में से काफी सारे लोगों ने सुसान सिंग राजपूर सार का ड्रोइंग टूटरेल के लिए रिक्वेस्ट कर रहा था, तो मैं आउटलाइन टूटरेल अल्डेडी आपलोड कर चुका हूँ, तो वो देख लेना वीडियो और इस वीडियो में हैर्स को कैसे ड्रोइंग करते हैं, बिल्कुल step by step सिखेंगे, और उसके बाद next part में face drawing tutorial आईगी, तो चलिए, ट्रोइंग को सुरू करते हैं, तो हैर्स बनाने के लिए में 2B, 4B और 8B pencil का यूज़ करूँगा, एक 2B lid का mechanical pencil का यूज़ करूँगा, आप चाहे तो make up बलब विरास को भी यूज़ कर सकते हो, तो जैसे कि आप देख सकते हो, पहले में outline बना लिया हूँ, outline का tutorial आपको नीचे description में मिल जाएगी, तो hairs draw करने के लिए सबसे पहले में mechanical pencil को कुछ इस तरीके से लेकर indentic technique का यूज़ करूँगा, आपके पस mechanical pencil नही section में stroke देना है, ये करने से hairs काफी realistic लगेगी, बस आपको next step जो भी में दिखाऊंगा, अची तरीके से follow करना, तो मैं पहले ये indentic technique के यूज़ कर लेता हूँ, आप अची तरीके से देखिए मैं कैसे कर रहा हूँ, और हाँ इस technique के यूज़ करने के लिए आपका paper I think minimum on 40 GSM क होना चाहिए, वरना paper फट सकती है, तो आपका paper उससे कम GSM का हो, तो इस technique को आप skip कर सकते हो, और मैं जेव नीक step दिखाऊंगा, वासे आप start कर सकते हो ओके मैं first step को complete कर चुका हूँ, अभी मैं 2B pencil का यूज़ कर रहा हूँ, और बिल्कुल light pressure के साथ hair की direction में स्टोक दे रहा हूँ बस आपको ऐसे 2B pencil के यूज़ करके पूरी hairs को set कर ले रहा है, और आपकी pencil बिल्कुल sharp होना चाहिए नहीं, तो आप 2B light का mechanical pencil को भी यूज़ कर सकते हो mechanical pencil को यूज़ करने की फाइदा यही है कि आपको बार बार pencil को sharp नहीं करना पड़ेगा तो मैं इसी तरीके से sharp pencil से पूरी hairs को set कर लेता हूँ, अब तब तक देखिए मैं कैसे कर रहा हूँ मैं आप लोगों को mechanical pencil को भी यूज़ करके दिखा देता हूँ, बाकि result तो same ही आएगी और हाँ आप लोगों को suggest करूँगा, आप लोग बिल्कुल patience के साथ draw करना, एक एक part पकर के draw करना, एक ही बारी में मत कर देना और जल्वाजी मर्द करना, नहीं तो आपकी hairs अच्छी नहीं लेगेगी और जैसे कि अब देख सकते हो, highlighted areas में बिल्कुल light passer को use कर रहा हूँ और जहाँ पर ज़्यादा dark area है, वहाँ पर ज़्यादा passer को apply कर रहा हूँ तो इसी तरीके से पूरी hairs को में draw कर लूँगा, तब तक अब देखिए मैं कैसे कर रहा हूँ कर रहा हूँ तो गाइस to be pencil को use करके पूरी hairs को में set कर लिया हूँ अभी brush को use करूँगा इसको blending करने के लिए और आपको hairs में blending stamp या tissue पर या किसी भी tool का use नहीं करना है only brush को use करना है और बिल्कुर lightly blending करना है कुछ इस तरह से है इससे पहले to be pencil को use करके जिस direction में hairs को draw किया हूँ brush से उसी direction में blending करना है तो guys मैं fast layer को complete कर चुका हूँ अभी मैं 4B pencil को use करूँगा और बिल्कुर lightly hair की direction में stroke दूँगा क्योंकि इसके ऊपर आपको highlight भी करना है और reference photo की हिसाब से जहाँ पर भी dark area है वहाँ पर थोड़ा पेसर के साथ draw कर रहा हूँ और एकदम से आपको एकी pencil से dark नहीं करना है layer by layer आपको करना है तब ही आपका drawing realistic लगेगी तो ऐसा ही करके इस layer में 4B pencil को use करके फुरी hairs को draw कर लूँगा तब तक अब देखिये मैं कैसे कर रहा हूँ मुझे आपको कर देखिया है ओके मैं 4B pencil से 2nd layer को कड़ चुका हूँ अभी मैं इसको ब्राज से बिलकुल lightly hair की direction में blend करूँगा कुछ इस तरह से blending करने के बाद जहापर भी आपको गलती लगे वही pencil से आप इस तरीके से ठीक कर सकते हो अभी मैं 3D layer को add करूँगा 8B pencil को use करके आप कोई भी dark pencil को use कर सकते हो like 8B, 10B और इस layer में only जहापर dark area वहापर hair की direction में stroke दे रहा हूँ दियान रखिए आपका pencil बिलकुल सार्फ होना चाहिए हूपापर बिलकुल से एंज कर दो launchesने जहें कर दो आपकापपर आपकरƯ़ झाल केchu थापकिया तरी थाल ए्ट ग्टर्फूश वहीजर को बिलकुल ओके अभी में इसको भी वैसे ही हैर की डारेक्शन में ब्लेंड कर लूँगा और फिर इसके बाद हाइलाइट करूँगा हाइलाइट देने के लिए मैं टॉंबो मानOS रिडियोऊजर का यूज कर रहा हूँ आपके बस नहीं है तो आप कोई वी रिडियोजर को काट करके कर सकते हो और टॉंबो मानOS drop को कैसे आप घर में बना सकते हो तो इसके उपर भी में एक वीडियो अप्लेट कर चुका हूँ, अब वो चेक आउट कर लेना और उसके बाद आपको थोड़ा सा गलते लगे तो बिल्कुल सार्फ टूबी पेंसिव को यूज़ करके आप हैर के डिरेक्शन में स्टोक दे सकते हो तो मैं कैसे हाइलाइट को दे रहा हूँ, आप दियान से देखिए और उसके बाद आप चाहिए तो बिल्कुल लाइटली ब्रास से ब्लेंड कर लेना तो बस अभी अब देख सकतो हैर्स ड्रॉव हो चुका है तो थेंक्यों सो मच वाचिंग, बाई